I explained the concept of diversification principle using simple numbers, जिसमें हमने प्रोबेबिलिटी को रेट ऑफ रिटर्न की मदद से और पे ऑफ की मदद से कंपेयर किया कि डाइवर्सिफिकेशन से हमें क्या फ़ायदा पहुंच सकता है। लेकिन हमेशा सूरत हाल इतनी सिंपल नहीं होती कि आप इस तरह के रेट ऑफ रिटर्न को या प्रोबेबिलिटीज़ को अकाउंट फॉर करके अपनी इफ़ेक्ट को देख सकें कि डाइवर्सिफिकेशन से हमें क्या फ़ायदा पहुंच रहा है या नुकसान। इसलिए we there are certain technical concepts that are applied in order to have a better understanding of how diversification or usage or application of diversification principle can help us in reducing our exposure to the risk. उसके लिए जो टेक्निकल कॉन्सेप्ट हम इस्तेमाल करते हैं that is the probability distribution. तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट में हम निकालते हैं expected pay off, expected return या एक्सपेक्टेड पे ऑफ, और उसके साथ ही में हम निकालते हैं इसका स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन बताता है कि जो आप कोई सर्टन डिफरेंट तरह के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में डाइवर्सिफाई करने के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उससे आपका ओवरऑल जो एक्सपेक्टेड रिटर्न है या एक्सपेक्टेड पे ऑफ है उस वो क्या होगा, एवरेज वैल्यू क्या निकल सकती है, और दूसरा आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसके अंदर वेरिएशन की क्या लेवल है, तो वेरिएशन का एक्सटेंट या स्प्रेड का एक्सटेंट क्या होगा। इन पर्टिकुलर दोनों चीज़ों को असेस करने के लिए हम कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करते हैं एक्सपेक्टेड पे ऑफ का, और फिर हम उसकी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं। तो when we are having probabilities तो हम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाते हैं। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए क्या है कि आपने जब इन्वेस्ट किया है तो what are the possible outcomes, आपके पास जो पॉसिबल आउटकम्स हैं यानी कि कितना मनी नुकसान नफ़ा नुकसान होने वाला है, लॉसेस की क्या वैल्यूज़ पॉसिबल हो सकती हैं डिफरेंट सिचुएशंस में, आप उसको लेते हैं और साथ में आप उसकी कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी लेते हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि हम इन्वेस्ट कर रहे हैं फॉर एग्जांपल अम्ब्रेला के बिज़नेस में, और किसी एक जगह पे हमने एक दुकान बनाई जिसमें हम छतरियाँ बेचे बेचेंगे, तो उस पर्टिकुलर एरिया में या तो बारिश होगी और या नहीं होगी। तो बारिश होने और ना होने की ये दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, ये आपके दो पॉसिबल आउटकम के वैल्यूज़ हो सकते हैं कि आइदर बारिश will happen, either rain will happen और it will not happen. तो हम इसकी एक्स, अगर हम बोलें कि हम इस बारिश के होने या ना होने को एक्स वेरिएबल से रिप्रेजेंट करेंगे तो इसमें ज़ीरो और वन की दो पॉसिबल आउटकम्स हैं और इसकी प्रोबेबिलिटी को काउंट फॉर करना पड़ेगा। जो मेट ऑफिस है वो आपको वैल्यूज़ देता है कि बारिश होने के चांसेस पिछले साल क्या थे, क्या हुए थे, अभी बारिश हुई है, कितनी हुई है, कम है, ज़्यादा है, डिफरेंट डेट्स के ऊपर उसकी प्रोबेबिलिटीज़ की वैल्यूज़ वो निकाल के देते हैं। तो आप उसको कंसल्ट करके देखेंगे कि बारिश के होने का या ना होने के चांसेस क्या हैं या प्रोबेबिलिटी क्या है या लाइकलीहुड क्या है। तो होने के चांसेस को आप मल्टीप्लाई करेंगे हो, होने की वैल्यू से। तो एक्स की वैल्यू फॉर एग्जांपल मैंने बोला if rain occurs तो एक्स इज़ वन, तो one will be multiplied by zero point five. या आप बोल सकते हैं कि अगर बारिश होती है और हमारी अम्ब्रेला बिकती है तो उससे हमें पाँच सौ डॉलर का या पचास हज़ार रुपयों का फ़ायदा होगा और बारिश होने के चांसेस सिक्सटी परसेंट हैं। अक्सर बारिश हो जाती है, जैसे हम मरी में जाते हैं तो वहाँ अक्सर बारिश हो जाती है, लेकिन कोई ऐसे इलाके भी होंगे पाकिस्तान में जहाँ बारिश होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। तो प्रोबेबिलिटी लेनी है और पॉसिबल आउटकम के वैल्यूज़ लेनी है, जो भी आपका वेरिएबल ऑफ इंटरेस्ट है, जैसे प्रॉफिट है, पे ऑफ है, आप वो लेंगे। तो सबसे पहले अभी मैं आपको यह बताने जा रही हूँ दो चीज़ें, एक है मीन जिसको हम कहते हैं एक्सपेक्टेड पे ऑफ या एक्सपेक्टेड रिटर्न, दूसरा है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन। उनको हम कैसे निकालेंगे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हुए। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने जो पॉसिबल आउटकम्स हैं आपने वो तमाम लेनी है, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको बारिश होने की बात बताई है तो वहाँ पॉसिबल आउटकम्स दो हैं, बारिश होगी या नहीं होगी। सिमिलरली अभी हमने जब दो मेडिसिन्स की बात की थी कि उसकी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमने तीन पॉसिबिलिटीज़ बात की। हमने कहा या तो दोनों मेडिसिन्स फेल हो जाएंगी या दोनों मेडिसिन्स का बिजनेस कामयाब हो जाएगा या एक का कामयाब हो जाएगा। तो यहाँ तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो आपके पास पॉसिबिलिटीज़ होने चाहिए, उसके हिसाब से आप कितना पैसा जनरेट कर रहे हो वो आपने निकालनी है। तो यहाँ पे जो मैंने दो ड्रग्स की बात की तो वहाँ हमारे पास तीन पॉसिबिलिटीज़ थे। उसके हिसाब से आपने ये सारे के सारे वैल्यूज़ और पॉसिबल आउटकम्स निकाले जिनको हम X one, X two, X three बोलेंगे। तो मैंने यहाँ एक्स आई लिखा है, ये मतलब there could be I possibilities, और हर एक आउटकम को उसकी कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी के साथ में आपने मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने के बाद फिर तमाम जो आपके पास प्रोडक्ट्स आएंगे उनको आपने जमा कर लेना है। तो मैं अभी आपको बारिश वाले एग्जाम्पल देने जा रही हूँ। तो अगर आपने कहा कि बारिश होगी तो हमें पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट होने वाला है, pay off will be five hundred five hundred and what is the probability कि बारिश होगी, मैंने लिखा इट्स नॉट पॉइंट सिक्स. और if I there is no बारिश, there is no rain, तो मे बी एक आधा कोई आदमी समझ लेगा कि बारिश वाले दिन में मुझे ये आज खरीद लेता हूँ छतरियाँ या एक छतरी, उससे मुझे हेल्प मिलेगा। तो ड्राई वाले दिन भी कोई लोग खरीद सकते हैं। तो मैंने कहा कि जब बारिश नहीं हो रही, ज़ीरो पॉइंट फोर उसका प्रोबेबिलिटी है, उसके ऊपर हमने दो सौ रुपये कमाए हैं, ठीक है, ये हमारा दो सौ का प्रॉफिट है। तो हमारी एक्स की वैल्यूज़ जो हैं वो वन है और एक्स की वैल्यू टू है। तो आपने एक्सपेक्टेड पे ऑफ निकालने के लिए पहले पाँच सौ को ज़ीरो पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, फिर दो सौ को ज़ीरो पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करना है। इससे जो वैल्यू आएगी और इससे जो वैल्यू आएगी, इन दोनों को आपने जमा कर देना है, तो आपके पास समेशन पी आई एक्स आई आएगा and that will give you the value of expected pay off. तो इस तरह से हम एक्सपेक्टेड पे ऑफ या जिसको अभी मैंने बोला।
कि mean value of the return या पे ऑफ की मीन वैल्यू क्या होगी, वो आपको इस फॉर्मूला की मदद से कैलकुलेट करने में मदद मिलेगी। आप इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। Now there is another similar concept which is the standard deviation, which tells us about the overall spread or variation in the payoffs. Payoff का मतलब है आपको क्या आउटकम होने वाली है मनी के फॉर्म में। नाउ जब हमने वन ड्रग की एग्जांपल को डिस्कस किया था तो हमने बोला कि इसमें अगर एक ही ड्रग के अंदर आप अपना एक लाख डॉलर इन्वेस्ट करते हो तो फिफ्टी परसेंट चांसेस थे कि आपको नुकसान हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट चांसेस थे कि आपको चार लाख का मुनाफा होगा। नाउ इन दिस केस अगर आपने अपनी एक्सपेक्टेड पे ऑफ निकालनी है तो इसको ज़ीरो पॉइंट फाइव को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया, we got a zero, zero point five को मल्टीप्लाई किया फोर हंड्रेड थाउजेंड से, we got a two hundred thousand dollar, और ये हमारा एक्सपेक्टेड पे ऑफ है। तो हमने कहा कि ऑन एवरेज अगर हम एक ड्रग में एक लाख डॉलर इन्वेस्ट करते हैं तो उससे ऑन एवरेज हमें दो लाख डॉलर का पे ऑफ यानी कि मुनाफा हो सकता है। अब इसके अंदर दोनों पॉसिबिलिटीज़, या तो पैसे नुकसान हो जाएंगे या मुनाफा हो जाएगा, इन दोनों पॉसिबिलिटीज़ का स्प्रेड क्या है जिससे आपको पता चलेगा कि वेरिएशन क्या है हमारे पे ऑफ के अगेंस्ट डेटा में क्या फ्लक्चुएशन चल रही है। उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन का कॉन्सेप्ट। नाउ इसके फॉर्मूला पे देखेंगे तो ये थोड़ा सा ट्रिकी है, इसलिए I would appreciate अगर इसको ज़रा आप गौर करें इसके ऊपर। स्टैंडर्ड डेविएशन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम सिग्मा का सिंबल इस्तेमाल करते हैं और ये वैल्यू होती क्या है, आपने कहा कि हमारे पास x यानी कि नफ़ा या नुकसान, रिटर्न या पे ऑफ की दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। या तो आपको ज़ीरो मनी मिलने वाली है, आपका एक लाख डॉलर वेस्ट हो जाएगा, या आपको चार लाख का मुनाफा होने वाला है। ठीक है, तो हमने कहा कि आपने ये अपनी पॉसिबल आउटकम्स लिखनी है। ये मेरा एक्स वन है, मैं इसको बोल रही हूँ एक्स वन है, ये मेरा एक्स टू है। एक्स वन की प्रोबेबिलिटी आपने अभी डिफाइन की नॉट पॉइंट फाइव थी, एक्स टू की प्रोबेबिलिटी नॉट पॉइंट फाइव है। अब हम इस पर्टिकुलर चीज़ को अकाउंट फॉर करेंगे यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन के फॉर्मूला में। तो आपने सिंपली क्या करना है, आपने पहले लिखनी है प्रोबेबिलिटी, राइट? प्रोबेबिलिटी किसकी, ज़ीरो हासिल करने की, और फिर उसको उसके मीन से, ये जो अभी आपने एक्सपेक्टेड पे ऑफ है उससे सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो मैं अभी आपको फॉर्मूला के फॉर्म में इसको लिख के देने वाली हूँ कि हम अगर ई ऑफ एक्स मीन के लिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आपने ई ऑफ एक्स लेना है, ठीक है, दोनों में से कोई एक पहले ले, ले लीजिएगा। ई ऑफ एक्स में से उस एक्स की वैल्यू निकालनी है, राइट? तो हमारे पास दो एक्स की वैल्यू है, मैं पहले एक्स वन ले रही हूँ, तो X one minus E of X लेके इसको आपने स्क्वायर कर देना है, राइट। और स्क्वायर करने के बाद फिर आपने उसकी कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी के साथ में इसको मल्टीप्लाई करना है, तो ये आपके पास आ जाएगी, ठीक है। Now there is another possibility कि आपको 4 लाख का मुनाफा होने वाला है, फिर आप उसको उसके मीन से सब्ट्रैक्ट करेंगे, स्क्वायर करेंगे और उसकी प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मैंने अभी फिर क्या किया, इसको मैंने प्लस किया, अगली वाली पॉसिबिलिटी की प्रोबेबिलिटी 0.5 है, ज़रूरी नहीं वो हमेशा 0.5 होगी, जो प्रोबेबिलिटी आपके पास गिवन है आपने वो यहाँ प्लग करनी है। उसके बाद फिर आपने देखा कि मुझे 400,000 का फ़ायदा पहुँच रहा है, माइनस यहाँ मीन लिखना है ई ऑफ एक्स, ठीक है। और फिर don't forget to square it. Firstly we will find out the difference of every possible outcome of variable x, उसको उसके मीन से सब्ट्रैक्ट करके आपने स्क्वायर करना है। स्क्वायर करने के बाद फिर उसकी प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना है। ये तमाम जो भी पॉसिबिलिटीज़ आपके पास आएंगी उन सब के साथ आपने यही ट्रीटमेंट लगा के जो आपके पास वैल्यू आएगी फिर आपने उसका स्क्वायर रूट ले लेना। अगर वैल्यू वैसे ही रहने देंगे तो वो हमारा वेरिएंस होता है। जब हम उस पर्टिकुलर पूरी चीज़ को कैलकुलेट करके उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो then it will it you will get the value of standard deviation sigma. और इन दिस केस अगर आप एक ड्रग में अपने तमाम एक लाख डॉलर को इन्वेस्ट करने वाले हो तो ऑन एवरेज आपका expected pay off will be two hundred thousand dollars and the fluctuation or the variation or the standard deviation linked up with that expected payoff is 200,000। का मतलब है अगर हम सिग्मा को हमारे x माइनस जो हमारा मीन है उससे प्लस माइनस करेंगे, ये भी 200,000 है, ये भी 200,000 है, तो जब हम माइनस कर देंगे तो हमारे पास ज़ीरो बच जाएगा और जब हम प्लस करेंगे तो हमारे पास 4 लाख आ जाएगा, ठीक है। तो हम कह रहे हैं कि हम फ्लक्चुएट करेंगे किसमें, ज़ीरो से लेके 400 तक का वेरिएशन इस पर्टिकुलर सिचुएशन में आपको देखने को मिल रही है। नाउ अगर हम एक मेडिसिन में अपने एक लाख डॉलर को इन्वेस्ट करने की बजाय दो तरह की मेडिसिन्स के अंदर अपने एक लाख डॉलर को इन्वेस्ट करें तो मीन यानी कि एक्सपेक्टेड पे ऑफ क्या होगा, तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगी। Let's look at that particular information. So in this case अभी आपको जो देखने को मिल रहा है information on the slide, you can see that हमने देखा कि 50% चांसेस हैं कि आप 2 लाख इन्वेस्ट करेंगे। ये कब था कि आपके दोनों प्रोडक्ट्स सक्सेसफुल हो जाएं, ठीक है। एक प्रोडक्ट सक्सेसफुल होगा जिसकी प्रोबेबिलिटी 0.25 हो गई है तो आपको 4 लाख, सॉरी आपको आपकी कोई एक प्रोडक्ट अगर सक्सेसफुल हो जाती है दोनों में से तो आपको 2 लाख का प्रॉफिट होगा जिसके 50% चांसेस हैं। एक दोनों की दोनों प्रोडक्ट्स आपकी सक्सेसफुल हो जाती हैं तो इसकी प्रोबेबिलिटी लो है, मगर इसके ऊपर आपको 400,000 की रिटर्न मिलेगी। और अगर आपकी दोनों ही फ्लॉप हो जाती हैं प्रोडक्ट्स तो फिर आपको उसके चांसेस 25% हैं and the expected pay off in that case would be कि आपको लॉस होगी, जीरो मनी लिखी हुई है। तो इन दिस केस आपने अगर एक्सपेक्टेड पे ऑफ निकाला टू ड्रग्स के सिचुएशन में तो हमने सिंपली क्या करना है, हमारे एक्स के पॉसिबल वैल्यूज हैं 0, 200,000, 400,000, उनके उनको उनकी कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटीज़ के साथ में मल्टीप्लाई करके जमा कर देना है।
तो you got an expected pay off in this case of two hundred thousand dollar. Now इसी इंफॉर्मेशन को लेके जब हम इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करेंगे तो आपने देखा जैसे हमने पहले वाले एग्जाम्पल में सॉल्व किया था, आपने एक्स लेनी है, यहाँ एक्स की वैल्यूज़ तीन है, zero, two hundred thousand, four hundred thousand, हर एक एक्स को उसके मीन से ये जो अभी आपने कैलकुलेट किया हुआ है उससे आपने सब्ट्रैक्ट करना है, उसके बाद आपने स्क्वायर कर देना है, स्क्वायर करने के बाद आपने कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देना है। मल्टीप्लाई करने के बाद इन तमाम चीज़ों को ऐड अप करने के बाद आपके पास जो वैल्यू आएगी आप उसका स्क्वायर रूट ले लेंगे। And in this case of two investment in two drugs, the standard deviation sigma turned out to be one thousand forty-one, fourteen thousand one hundred and forty-one thousand four hundred twenty-one dollars, right? जबकि पिछले केस में आपको जो स्टैंडर्ड डेविएशन मिली थी that was quite high, two hundred thousand थी, अभी one hundred and forty one thousand four hundred twenty one dollars है। इसका मतलब है कि अगर आप डाइवर्सिफिकेशन प्रिंसिपल को इस्तेमाल करते हुए एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करते हो तो आपकी जो स्प्रेड है, फ्लक्चुएशन है, वेरिएशन है इन द पॉसिबल आउटकम्स, वो कम हो जाती है। एज यू कैन सी कि वो दो लाख से एक लाख इकतालीस हज़ार चार सौ इक्कीस डॉलर हो गई है। तो यहाँ से हम सीखते हैं कि there are this there are a number of advantages when you go for diversification in your investment. If you diversify, आपकी इस एग्जाम्पल के तौर के में तो आपका जो पे ऑफ है, एक्सपेक्टेड पे ऑफ या मीन आपका जो वैल्यू थी वो तो सेम रही है, मगर आपका जो स्प्रेड है या फ्लक्चुएशन है या जिसको हम रिस्क का इंडिकेटर भी समझते हैं वो चीज़ कट हो गई है। तो this is how you can reduce your exposure to different types of risks if you follow the principle of diversification. So that is the advantage, that is one big advantage. और इसी तरह से from this we can infer कि अगर आपकी जो पोर्टफोलियो है इन्वेस्टमेंट की उसमें जितनी ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन होगी उतना ही आप अपने रिस्क को कम कर सकते हैं, अपनी वेरिएशन को कट डाउन कर सकते हैं, spread in the expected pay off को आप कट कम कर सकते हैं। और there is a standard formula कि right over here you can see that standard deviation decline करती जाएगी जैसे जैसे आप अपने पोर्टफोलियो में ज़्यादा डिफरेंट तरह की इन्वेस्टमेंट्स को एड अप करते जाएंगे। And we have we have got this formula which says that the standard deviation of a portfolio will give you is always equivalent to the expected value, expected payoff. ये हमने न्यूमरेटर में रखा है, डिनोमिनेटर में हमने रखा है that would be under root n। तो जितना भी आपका n बड़ा होगा उतना ही आपका सिग्मा पोर्टफोलियो कट डाउन होता होता जाएगा। तो this is the standard which we follow to see के n यानी कि ज़्यादा बड़ी लेवल की डाइवर्सिफिकेशन करने से आपका जो स्प्रेड है एक्सपेक्टेड पे ऑफ का, that would reduce by having more and more diverse investments और हैविंग अ डाइवर्स पोर्टफोलियो।